नमस्कार दोस्तों, खूबसूरत फूल देखना तो हर किसी को पसंद होता है, लेकिन कई बार लोगों की मुसीबत ये हो जाती है कि उनके घर में धूप नहीं आती और स्पेस का प्रॉब्लम रहता है। तो ऐसे समय के लिए हमें फूलों से हटकर कुछ फोलिएज वाले पौधे जो फूलों से कम नहीं होते हैं, रंग बिरंगे और छोटे-छोटे पॉट में कम धूप में ग्रो हो जाते हैं आसानी से, और ये बड़े ही खूबसूरत मनमोहक तो होते ही हैं, साथ ही स्पेस की भी सेविंग करवाते हैं। ये रंग बिरंगे फोलिएज वाले पौधे cutting से भी इजीली ग्रो हो जाते हैं। तो एक बार आप इसे लाएंगे और बार-बार cutting से लगाकर इसे मल्टीप्लाई करेंगे, जिससे आपके पैसों की बचत तो होगी, पौधों की भरमार भी हो जाएगी आपके गार्डन में। तो सबसे पहले ये जो पौधा आप देख रहे हैं ये पिंक लेडी के नाम से जाना जाता है। बॉलिवियन जू की ये कलरफुल वैरायटी है जो कि पिंक कलर की है, बेहद ही खूबसूरत लगता है। चाहे तो छोटे-छोटे पॉट में लगा ले, थोड़ा इसे हैंगिंग बास्केट में चाहे तो लगा सकते हैं। छोटे-छोटे पॉट में इजीली ग्रो हो जाते हैं, इसे ज़्यादा धूप की भी नेसेसिटी नहीं होती है, कम धूप में ग्रो हो जाता है। और नेक्स्ट ये जो देख रहे हैं पोल्का डॉट का पौधा, ये भी सीड से और cutting से ईजिली ग्रो हो जाते हैं। छोटे-छोटे पॉट में बालकनी में इसे आराम से आप इसे ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत तीन कलर में ये उपलब्ध होता है, रेड, पिंक एंड वाइट। बेहद ही खूबसूरत, कम धूप में चलता है ये। नेक्स्ट ये पिंक जेड का प्लांट देख रहे हैं, वेरीगेटेड जेड, इसे वेरीगेटेड एलिफेंट बुश के नाम से भी जाना जाता है। काफ़ी खूबसूरत और छोटे-छोटे पॉट में ग्रो होने वाला खूबसूरत सा पौधा। मैंने ही रिसेंट ही इसे बाय करी है और आप लोगों को एक लुक दिखा रही हूँ। आप इसे वेस्ट घर में कोई कॉफ़ी मग हो उसमें भी ईजिली ग्रो कर सकते हैं। छोटे-छोटे कप्स में, पॉट्स में ईजिली ग्रो होने वाले, बालकनी में कम धूप में चलने वाले ये वेरीगेटेड एलिफेंट बुश यानी कि वेरीगेटेड जेड को भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट बेहद ही खूबसूरत छोटे-छोटे पॉट में ग्रो करने वाले या फिर हैंगिंग बास्केट में कम धूप में चलने वाला यह पौधा बहुत ही खूबसूरत सेनेसियो जीनस का ये स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स देख रहे हैं। ये भी बहुत ही खूबसूरत होता है। वाइट कलर के छोटे से पॉट में देखिए कितना प्रेटी, कितना खूबसूरत लग रहा है। बालकनी की किसी कॉर्नर पे आप इसे रख दें जहाँ धूप कम आती हो, वैसी जगह के लिए आइडियल है। तो इसे आप ग्रो करें, नर्सरी से लाए या कहीं से एक छोटी सी cutting भी आपको मिल जाए इसके स्ट्रिंग्स की, तो आप इसे ला कर ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत होता है, कम पानी इसको लगता है और कम धूप लगता है। किसी भी कॉर्नर पे ये एडजस्ट होकर आपके गार्डन को बहुत ही खूबसूरती प्रदान करेगा। ये स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, जिसे सिनोसिया जेनस का ये एक सकुलेंट वैरायटी का पौधा होता है, बेहद ही खूबसूरत और ये नाजुक सा ऐसा लगता है कि मोतियों का बंच किसी ने पॉट में रख दिया हो। नेक्स्ट ये आप क्रिसमस कैक्टस देख रहे हैं। बेहद ही खूबसूरत अलग-अलग रंगों में क्रिसमस कैक्टस की फूल आते हैं। जब इसके फूल खिलते हैं तो बहुत ही खूबसूरत लगता है दोस्तों। तो रिसेंट ही मैंने भी अपने गार्डन में ये क्रिसमस कैक्टस ऐड करी है। और ये देखिए छोटे से कुल्हड़ में मैंने लगा कर रखी है, कितना क्यूट लग रहा है दोस्तों। तो जब घर में स्पेस की प्रॉब्लम हो, धूप की दिक्कत हो, तो आप ऐसे में क्रिसमस कैक्टस को ऐड कर सकते हैं अपने छोटे से बालकनी गार्डन के लिए। नेक्स्ट दोस्तों ये बोरोस्टेल्स का पौधा देख रहे हैं, ये भी मैंने रिसेंटली अपने शहर में लगे फ्लावर शो से इसे लेकर इसे भी आई है। तो ये भी काफ़ी खूबसूरत लग रहा है और इसे भी ज़्यादा बड़े पॉट की नीड नहीं होती है, कम धूप में बस ब्राइट लाइट वाले जगह में आसानी से चलता है। आप लोगों को मैं आपको एक रेफरेंस के तौर पे दिखा रही हूँ कि इस तरह के प्लास्टिक के जो हमारे घर में सस्ते में मिलने वाला, उसे ग्लास वगैरह लाकर, कप्स वगैरह लाकर जो मार्केट में ईज़िली सस्ते में अवेलेबल हो, उस जैसे उसे पॉट के रूप में ग्रो करके हम लोग आइडियली उसमें इस तरह के पौधे को आराम से ग्रो कर सकते हैं। बोरोस्टेल जो होता है ये एक पत्ती से भी ग्रो हो जाता है, बहुत ही ईजिली ग्रोइंग। यहाँ से टिप से भी आप काट कर इसे जो न्यू ग्रोथ होती है उसे भी लेकर आप बहुत सारे पौधे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। बस गर्मियों में विशेष ध्यान देकर हम लोग इसे बचा सकते हैं। काफ़ी खूबसूरत लगता है ये बोरोस्टेल का पौधा। छोटे छोटे पॉट के साथ ये हैंगिंग बास्केट के लिए भी आइडियल होता है। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है छोटे से पॉट में। जब हमारा पौधा छोटा होता है तो उसे छोटे पॉट में ही ग्रो करना चाहिए। नेक्स्ट दोस्तों ये स्ट्रिंग ऑफ डॉल्फिन का पौधा देख रहे हैं, तो ये भी मैंने रिसेंट ही बाय करी है। ये बहुत ही हार्डी होता है, ट्रॉपिकल जगह पर ये इस तरह के सक्लेंट ईजिली सर्वाइव करते हैं। इसकी पत्तियाँ देखिए, ऐसा लगता है कि सच में कोई डॉल्फिन उछल रही हो। काफ़ी खूबसूरत होता है और ये काफ़ी ज़्यादा cutting से इजीली लगता है और इसमें सीड्स भी बनते हैं, इसमें फ्लावर्स भी आते हैं। तो ये भी काफ़ी खूबसूरत सकलेंट का पौधा होता है जो छोटे-छोटे कप्स में, ग्लासेस में, प्लास्टिक के या सेरेमिक पॉट में ईज़िली ग्रो हो जाते हैं। तो ये बहुत ही खूबसूरत पौधा है दोस्तों। इसकी पत्तियों को देखने से सच में लगता है कि कोई डॉल्फिन की मछली फुदक रही हो और ढेर सारे डॉल्फिन एक स्ट्रिंग में लटके हुए हैं। काफ़ी खूबसूरत है, कुदरत का करिश्मा भी अनोखा होता है। एक से बढ़कर एक पौधे हमें उन्होंने तोहफे के रूप में दिया है। नेक्स्ट दोस्तों छोटे-छोटे पॉट में कम धूप में ग्रो होने वाला ये हार्डी सक्लेंट रूबी नेकलेस के नाम से जाना जाता है। इसकी डंडियाँ पर्पल होती है, रूबी कलर के जैसा बहुत ही खूबसूरत गुलाबी पना लिए हुए होता है, इसीलिए इसे रूबी नेकलेस कहा जाता है। ऐसा लगता है कि ये कोई नेकलेस ही हो गले में बांध लेने से, बहुत ही खूबसूरत। इसकी पत्तियों में जल भरा होता है। ये भी एक सक्लेंट कैटेगरी का पौधा होता है। ये काफ़ी हार्डी सक्लेंट होता है। इनकी डंडियों का कलर आप देखिए, ये रूबी के कलर का है, इसीलिए इसे रूबी नेकलेस कहा जाता है। ये ट्रॉपिकल जगह के लिए एक आइडियल सक्लेंट पौधा होता है, इसीलिए इसे मैंने रिसेंट बाय करी है अपने शहर के फ्लावर शो से। काफ़ी सुंदर सुंदर उसमें बहुत ही अच्छे अच्छे पौधे आए हुए थे। उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन, आई बटन और इंड स्क्रीन पर लगा दूँगी, उस वीडियो को आप लोग देख सकते हो। बहुत ही खूबसूरत छोटे छोटे पॉट में, वेस्ट में मैंने ग्रो करी है। मेरे घर में ये वेस्ट पड़ा हुआ था, ये ग्लासेस जिसे मैं यूज़ नहीं करती थी, तो अब मैं आपको रेफरेंस के तौर पे अभी दिखा रही हूँ। फिर मैं इसकी एक अच्छी वेल्डेड पॉटिंग मीडिया लगाकर इस ग्लासेस को होल बनाकर, ड्रेनेज होल होना काफ़ी ज़रूरी है, उसके बाद मैं इसको अच्छे से लगा दूंगी और वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, आप लोग कहेंगे तो। इसकी पत्तियां बेहद ही खूबसूरत, लंबी लंबी चमकदार पत्तियां होती हैं और जो इसके फूल खिलते हैं येलो कलर का, वडेलिया के फूल के जैसा काफ़ी खूबसूरत लगता है। छोटा छोटा सा सूरजमुखी का फूल भी दिखता है। इसकी पत्तियां बेहद ही आकर्षक है। कम पानी, कम धूप, कम स्पेस, छोटे से पॉट में चलता है। नेक्स्ट दोस्तों, ये काफ़ी खूबसूरत वॉन्डरिंग ज्यू की पिंक वैरायटी आप देख रहे हैं, काफ़ी खूबसूरत होता है, जिसे ट्रेडस्कांटिया ट्राई कलर के नाम से जाना जाता है। इसकी एक वाइट वैरायटी है, वो भी आपको मैं दिखाऊंगी। तो ये भी काफ़ी खूबसूरत होता है, इसे भी मैंने रिसेंट परचेस करी है। और ये भी छोटे-छोटे कप्स में, पॉट्स में, ग्लासेस में, वेस्ट में, कहीं भी आप इसे ग्रो कर सकते हैं। कम पानी, कम धूप में इजली बालकनी के किसी भी कॉर्नर पे, चाहे तो आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। इसकी खूबसूरती कभी भी कम नहीं होने वाली है। बस तेज़ धूप से इसे बचाइएगा, ज़्यादा पानी से बचाइएगा। हल्की फुल्की छोटी सी भी कप्स में इसे आप लगा सकते हैं और cutting से ढेरों ढेरों मुफ्त में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। इसकी खूबसूरती मैं बहुत ही फ़िदा हूँ, बहुत ही खूबसूरत है और रिसेंट बाय करी अपने गार्डन में ऐड करके मैं बहुत बहुत खुश हूँ दोस्तों। देखिए इसकी खूबसूरती, इसकी पत्तियाँ नीचे से कितनी खूबसूरत है, इसीलिए इसे ट्राई कलर कहा जाता है। नीचे अलग कलर, ऊपर में अलग दो कलर, तो इसे ट्रेडस्केंसिया ट्राई कलर के नाम से जाना जाता है। है ना बेहद खूबसूरत। और ये देखिए, ये एक और अनदर वैरायटी है, ये वाइट कलर के हैं और इसे स्पाइडर what के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, ये जो छोटे से पॉट में क्यूट सा पौधा आप देख रहे हैं, ये भी छोटे-छोटे पॉट में ग्रो हो जाता है। इसका नाम है पीलिया डिप्रेसा। ये काफ़ी खूबसूरत हैंगिंग बास्केट में लगता है। बालकनी के किसी कॉर्नर पे, किसी वॉल प्लांटर में आसानी से ग्रो हो जाएगा। ज़्यादा धूप भी नहीं चाहिए और ज़्यादा खाद भी नहीं चाहिए। फूलों से कम नहीं होते हैं ये फोलेज वाले पौधे, जो कि हमारे गार्डन को ब्यूटीफुल बनाने में कहीं पीछे नहीं रहते हैं किसी भी तरह से। एक छोटी सी cutting से मैंने इसे ग्रो करी है। मेरी बेटी ने मुझे ये गिफ्ट करा था और वो पौधा मर रहा था, ओवर वाटरिंग हो गई थी कहीं ना कहीं, नया था मेरे लिए उस टाइम ये पौधा, तो उसकी छोटी सी cutting मैंने लगा ली। मदर प्लांट तो उसका मर गया, लेकिन उसका ये बेबी देखिए आज भरपूर फल रहा, फूल रहा, यानी कि इसकी फोलेज बेहतरीन चल रही है।
नेक्स्ट ये जो आप लोग देख रहे हैं छोटे से पॉट में लगा हुआ सिंडर में इसे लगाया हुआ है। ये आ, बहुत ही खूबसूरत हवाथिया जेबरा आप देख रहे हैं, काफ़ी खूबसूरत लगता है, काफ़ी स्लो ग्रोवर है। तो इसे छोटे पॉट आप इसे देंगे तो जल्दी से आपको रीपॉट भी नहीं करना होगा, बस सॉइल इसकी आप वेल ड्रेन रखिएगा। नर्सरी से मैं इसी पॉट में लाई थी जो कि सिंडर में लगा हुआ था, तो आप चाहे तो इसे सॉइल में भी लगा सकते हैं। पानी का इसे ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये सकलेंट है तो इसमें कम पानी की नीड होती है। और देखिए कितना खूबसूरत लगता है ये छोटे से पॉट में। इसे और भी छोटे पॉट में लगाएंगे तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। नीचे से बहुत सारे पफ्स भी वो प्रोड्यूस करता है जब पौधा मेच्योर हो जाता है तो। तो हवाथिया की कोई सी भी वैरायटी आप छोटे छोटे पॉट में ज़रूर grow कर सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत है। नेक्स्ट ये आप देखिए स्नेक प्लांट वेरीगेटेड इसे देख रहे हैं, काफ़ी खूबसूरत, बहुत सारे पफ्स प्रोड्यूस करता है। छोटे छोटे पॉट में आपकी बालकनी की शोभा तो बढ़ाएगा ही, साथ ही ये कम धूप में भी रह जाता है, बहुत ही हार्डी है, कम पानी में भी चल जाता है। और इसकी वेरिगेशन के कारण ये पौधा बहुत ही प्रिटी लगता है। साथ ही ये पैसों की बचत भी कराता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई होता है। और ये मेरा मदर प्लांट नहीं है, ये मदर प्लांट से निकले हुए पप से बनाया हुआ ये मेरा प्रोपगेट किया हुआ फ्री का पौधा है, जो कि घर में ईज़िली मैं बहुत सारे पौधे फ्री में बनाते रहती हूँ और अपने नेबर्स और फैमिली मेम्बर्स को गिफ्ट करते रहती हूँ। बहुत ही खूबसूरत है, तो इस तरह से आप भी ये आइडियल पौधा ज़रूर लगा सकते हैं। नेक्स्ट जो ये आप देख रहे हैं काफ़ी खूबसूरत सनडेप्सिस का पौधा है, बहुत ही खूबसूरत। इसके ट्विस्टेड लीफ और सिल्वरी पैटर्न इसके काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। इसे सैटन पोथोस के नाम से भी जाना जाता है। रिसेंट ही मैंने फ्लावर शो से इसे बाय करी है, बहुत ही खूबसूरत है। तो एक तौर पे आप मेरा ये शॉपिंग वीडियो भी कह सकते हैं और इन्फॉर्मेटिव भी है, क्योंकि मैं अपनी शॉपिंग के साथ साथ आपको इन्फॉर्मेशन भी शेयर कर रही हूँ। तो वीडियो अगर ज़रा भी अच्छी लगे आपको तो ज़रूर लाइक करिएगा, मुझे मोटिवेट करने के लिए कमेंट करिएगा और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें, बेल बटन आइकन को प्रेस करें। तो सैंडेप्सिस का पौधा भी बहुत ही खूबसूरत होता है, ये भी छोटे-छोटे पॉट में अर्लियर स्टेज में आप इसे grow कर सकते हैं, फिर इसे गहराई वाले पॉट में भी दे सकते हैं। नेक्स्ट ये बहुत ही खूबसूरत सेंसिवेरिया बर्ड नेस्ट का पौधा आप देख रहे हैं। नीचे से देखिए इसमें एक पप्स भी नया बन रहा है और ये भी मेरे मदर प्लांट से मल्टीप्लाई कर कर ये इसका बेबी प्लांट था और अब ये खुद मदर प्लांट बन गई है। नीचे से पप्स भी निकल रहे हैं, तो काफ़ी खूबसूरत है। नेक्स्ट ये आप वाटरमेलन बेगोनिया का पौधा देख रहे हैं, हैंगिंग बास्केट में काफ़ी खूबसूरत लगता है। छोटे-छोटे हैंगिंग बास्केट में इसे मैंने छोटे से पॉट में लगा कर रखी है, हैंगिंग पॉट में, तो ये बहुत ही ईजिली ये cutting से भी grow हो जाते हैं। इसकी पत्तियों को देखने से ऐसा लगता है कि वाटरमेलन रखा हुआ हो। बहुत ही खूबसूरत फोलिएज है इसका, बहुत ही खूबसूरत और कम धूप में चलता है, कम पानी में चलता है। छोटे सा स्पेस इसे दीजिएगा, कहीं भी टांग दीजिए, किसी भी दीवार में, किसी भी खिड़की में। मैंने तो खिड़की में टांग रखी है और काफ़ी खूबसूरत भी लगता है ये दोस्तों। नेक्स्ट आप लोग देख रहे हैं ये क्रेसुला ओभाटा है, बहुत ही खूबसूरत, इसकी बड़ी बड़ी चमकदार पत्तियां बेहद ही आकर्षक लगती है। कम धूप कम पानी में ये भी चलता है और ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है। गर्मियों में इसे हमें बहुत ही बचा कर रखना पड़ता है गर्म जगह में। इसकी पत्तियां देखकर आप इसे लिए बिना रह नहीं सकेंगे क्योंकि ज़्यादा स्पेस में इसको ज़रूरत नहीं होती है। छोटा सा पॉट इसे चाहिए, बालकनी का एक छोटा सा कोना, कहीं भी आप इसे रख दीजिए, दीवार में लटका दीजिए, ऊपर हैंग कर दीजिए, हैंगिंग बास्केट में रख दीजिए। नेक्स्ट ये आप देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत ब्लैक जीजी का पौधा और ये भी मैंने फ्लावर शो से ही बाय करी है। इसे तो धूप की ज़रूरत नहीं होती है, ब्राइट लाइट चाहिए और पानी तो इसे एकदम दीजिए ही मत दस पंद्रह दिन के पहले। बहुत ही खूबसूरत पौधा है, इसे भी रिसेंट बाय करी। तो आप लोगों को आज की वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर मुझे कहिएगा कमेंट सेक्शन के थ्रू। cutting से ये ईजिली grow हो जाती है, तो एक पत्ती से भी grow हो जाती है। इतने खूबसूरत पौधा है, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। जब इसे मैं एक छोटा सा पॉट दूंगी तो ये कितना खूबसूरत लगेगा, क्योंकि छोटे पौधे के लिए छोटा सा ही पॉट चाहिए हमें। बड़े पौधे जब हो जाते हैं तो उसे मीडियम साइज़ का पॉट देना चाहिए और जीजी प्लांट को तो हमें भूल कर भी बड़ा पॉट कभी भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि बड़े पॉट में ओवर वाटरिंग की डर होती है। नेक्स्ट ट्राई कलर रोयो को भी आप छोटे से पॉट में लगा सकते हैं, बहुत ज़्यादा ये मल्टीप्लाई होता है दोस्तों। इसे cutting से मैंने कई सारे मल्टीप्लाई कर लिए हैं, काफ़ी खूबसूरत इसके फोलेज होते हैं ट्राई कलर रोयो के। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहा हो। कम जगह में मैंने देखी अपनी विंडो की एक छोटी सी जगह पर इतने सारे पौधे रखे हुए हैं, तो आप लोग भी Gardening की शुरुआत इसी तरह छोटे-छोटे पॉट में लगने वाले, कम स्पेस में लगने वाले और कम पानी कम धूप में चलने वाले पौधों से कर सकते हैं। एक लाइक कर दीजिएगा। इसी के साथ आप लोगों से विदा लेती हूँ। बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी Gardening.